सब्सक्राइब कीजिए Govt Employees News channel को और बेल आइकन को दबाइए हर खबर सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Govt Employees News YouTube channel में। दोस्तों, मोदी सरकार का बड़ा फैसला, 23 लाख लोगों को होगा फायदा। जी हाँ दोस्तों, सही सुना है आपने। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, जियो न्यूज़ में छपी खबर के अनुसार मोदी सरकार ने एक महत्वपूर्ण फैसला लिया है और इसी फैसले के बारे में हम आज इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो बने रहिए आप इस वीडियो के साथ, वीडियो को पूरा देखिए, अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और नया वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। तो दोस्तों, नरेंद्र मोदी सरकार की तरफ से हाल ही में एक बड़ा फैसला लिया गया है जिसका फ़ायदा लगभग 23 लाख रिटायर्ड टीचर और यूनिवर्सिटी के जो नॉन टीचिंग स्टाफ है उसको मिलेगा। दरअसल केंद्र सरकार ने सेंट्रल यूनिवर्सिटी और इनके जो कॉलेज हैं उनमें काम कर चुके रिटायर्ड फैकल्टी और नॉन टीचिंग स्टाफ की पेंशन को रिवाइज करने का निर्णय लिया है और यह बदलाव सरकार ने सातवें वेतन आयोग की की जो सिफारिशें हैं उनके आधार पर किया है। और इस फैसले के लागू होने से सेंट्रल यूनिवर्सिटी के करीब पच्चीस हज़ार मौजूदा पेंशन भोगियों को छः हज़ार से अट्ठारह हज़ार रुपये तक का फ़ायदा होगा। तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर इन लोगों को फ़ायदा हो जाएगा क्योंकि उनकी जो मासिक पेंशन है उसमें छः हज़ार रुपये से अट्ठारह हज़ार रुपये तक की वृद्धि हो जाएगी। तो इसकी जानकारी ट्वीट, एक ट्वीट के माध्यम से इसकी जानकारी दी गई थी। तो इसके अलावा सरकार के इस फैसले का फ़ायदा लगभग ऐसे आठ लाख अध्यापक और पंद्रह लाख नॉन टीचिंग स्टाफ को भी मिलेगा जो स्टेट पब्लिक यूनिवर्सिटी और उनसे संबंध जो कॉलेज हैं वहाँ से रिटायर्ड हुए हैं। तो इस संबंध में यूनियन एचआरडी मिनिस्टर प्रकाश जावड़ेकर ने ट्वीट कर यह जानकारी दी और ट्वीट में जावड़ेकर जी ने लिखा था कि नरेंद्र मोदी सरकार ने सेंट्रल यूनिवर्सिटी की रिटायर्ड फैकल्टी और अन्य नॉन टीचिंग स्टाफ की पेंशन सातवें वेतन आयोग की सिफारिशों के अनुसार रिवाइज करने का फैसला लिया है। तो जैसे कि आप यहाँ पे ट्वीट भी देख पा रहे हैं कि इसमें श्री प्रकाश जावड़ेकर जी ने ये ट्वीट किया है और इसमें उन्होंने पूरी जानकारी यहाँ पर दी थी कि जो लगभग तेईस लाख पेंशनर्स हैं और जो टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ है उनकी पेंशन यहाँ पर रिवाइज की जाएगी। तो काफ़ी अच्छी खबर यहाँ पर दी है इन सभी पेंशनर्स को और उनका भी अब सातवें वेतन आयोग का लाभ मिल जाएगा। तो इसमें ये हुआ था कि कई सारे राज्यों में जो मौजूदा पेंशनर्स हैं और जो टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ है उन्होंने प्रदर्शन किए थे और प्रदर्शन करने के बाद में उन्होंने धरने प्रदर्शन करने के बाद में सरकार ने फैसला लिया है कि उनकी जो मांगे हैं उनको मान लिया है और अब उनका भी जो पेंशन है, वेतन है, सातवें वेतन आयोग की सिफारिशों के अनुसार यहाँ पर रिवाइज किया जाएगा। तो तेईस लाख जो लोग हैं उनके लिए काफ़ी अच्छी खबर यहाँ पर, तो पेंशनर्स हैं उनके लिए काफ़ी अच्छी खबर यहाँ पर सामने आई है कि उनको भी अब बाकी केंद्रीय कर्मचारियों की तरह सातवें वेतन आयोग का लाभ मिलेगा और उनकी पेंशन सैलरी उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर रिवाइज की जाएगी। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। खबर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट जरूर करें और नया वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।